परिचय तुम अपने चारों तरफ अनेक प्रकार के जीव जन्तू तथा पौधे देखते हो, ये सभी विभिन आकरिती तथा आकार के होते हैं, तथा दिखने में एक दूसरे से बिलकुल भिन्न होते हैं. लेकिन इन सभी में एक चीज समान होती है, ये सभी जीवन की छोटी इकाई अर्थात कोशिका से मिलकर बने होते हैं, इसलिए इस मोड्यूल के अंतरगत हम कोशिका तथा उसकी संदचना के बारे में अध्ययन करने जा रहे हैं. उद्देश्य इस पाठ के अंत में आप निम्न करने में सक्षम हो जाएंगे. कोशिका तथा उसकी खोच के बारे में जानना. एक कोशिक तथा बहु कोशिक जीवों को परिभाशित करना. कोशिका की संदचना की व्याथ्या करना. प्लेज्मा जिल्ली, कोशिका भित्ती, केंद्रक तथा कोशिका द्रव्य की सनचना तथा कारियों का वर्ण करना. कोशिका का परिचय कोशिका जीवन की मूलभूत, संदचनात्मक तथा क्रियात्मक इकाई है. प्रयोग प्यास का एक छोटा टुकड़ा लो, तथा चिम्टी की सहयता से उसकी जिल्ली उतारो. इस जिल्ली को तुरंत पानी वाले वाज गिलास पर रखो. एक काँज की स्लाइट लो. अब इस पर पानी की एक बूंद रखो. तथा वाज गिलास में रखी जिल्ली के इस छोटे से टुकड़े को इस स्लाइट पर रखो. अब इस टुकड़े पर एक बूंद आयोटीन फिलियन की रखकर सुई की सहयता से इसे कवर स्लिप से ढग दो. अब इस स्लाइट को पहले कम शक्ति वाले तथा बाद में अधिक शक्ति वाले संयुक्त सुख्ष्म दर्शी की सहयता से देखो. ये सभी सनचनाई एक दूसरे के समान होती हैं. कोशिका की खोज कोशिका की खोज सर्व प्रथम किसने की? कोशिका की खोज सर्व प्रथम रॉबर्ट हुक ने सन 1665 में की थी. उन्होंने प्राथमिक सुख्ष्म दर्शी की सहयता से कौर्क की पतली काट का परिक्षन किया, तथा पाया कि इनमें अनिक छोटे छोटे प्रकोश्ट हैं, जिसकी सनचना मदुमक्खी के छत्ते जैसी प्रथीत होती है. रॉबर्ट हुक ने इन प्रकोश्टों को कोशिका का नाम दिया. प्रथम जीवित कोशिका की खोज लुवेन हक ने सन 1674 में की थी. उन्होंने उन्नत सूक्ष्म दर्शी की साहता से तालाप के जल्बें इस कोशिका का अवलोकन किया. उलेखनिये वेक्यानिक रॉबर्ट ब्राउन सन 1831 में उन्होंने कोशिका के भीतर केंद्रक की खोज की थी. J.E. पुरोकंज सन 1849 में उन्होंने कोशिका के तरल्पदार्थ को प्रोटोप्लाज्म नाम दिया. स्लीडन तथा स्वान सन 1838 तथा सन 1849 में इन दोनोंने कोशिका सिध्धान्थ को प्रतिपादित किया. इस सिध्धान्थ के अनुसार सभी पौधे तथा जन्तु कोशिकाओं से मिलकर बने हैं, तथा कोशिका जीवन की मूलभूत इकाई है. विर्चो, सन 1855 में इन्होंने कोशिका सिध्धान्थ को आगे बढ़ाया. उन्होंने बताया कि सभी कोशिकाओं पूर्ववर्ति कोशिकाओं से मिलकर बनी होती हैं. जीवों के प्रकार जीव दो प्रकार के होते हैं. एक कोशिक जीव तथा बहु कोशिक जीव. एक कोशिक जीव में एक कोशिका से पूरे शरीर का निर्मान होता है. उधारण अमीबा, क्ले मीटो मोनास, पेरामीशियम तथा बैक्टीरिया. बहु कोशिक जीवों में अनेक कोशिकाओं समाहिद होकर विभिन कारियों को संपन्न करने हैं दू विभिन अंगों का निर्मान करती हैं. उधारण कुछ फंजाई यानि कवक, पौधे तथा जन् प्रतेक जीवित कोशिका में कुछ मूलभूत कारे करने की शमता होती है, जो सभी सजीवों का गुण है. उधारण के लिए हिर्दय की कोशिकाओं रुधिर को पंप करती हैं, अमाशे की कोशिकाओं भोजन का पाचन करती हैं इत्यादी. प्रतेक कोशिका के भीतर कुछ न प्रतेक कोशिका अंगक एक विशिष्ट कारे करता है, जैसे कोशिका में नए पदार्थ का निर्माण, अप्षिष्ट पदार्थों का निश्कासन आधी. कोशिका जिल्ली तथा उसके कारे कोशिका किस्से मिलकर बनी होती है? यदि हम कोशिका का अध्ययन सूक्ष्म दर्शी से करें, तो हमें लगभग प्रतेक कोशिकाओं में तीन गुन दिखाई देंगे. प्लैस्मा जिल्ली, केंद्रक तथा कोशिका दर्व्वे, कोशिका के अंदर होने वाले समस्त क्रियाकलाब तथा उसकी बाहे परियावरण से पारस्परिक क्रियाएं इन ही गुनों के कारण संभव है. प्लैस्मा जिल्ली यह कोशिका की सबसे बाहरी परत है जो कोशिका के घटकों को बाहरी परियावरान से अलग करती है प्लैस्मा जिल्ली कुछ पदार्थों को अंदर तथा बाहर आने जाने देती है यह अन्य पदार्थों की गधी को भी रोकती है कोशिका जिली को इसलिए वनात्मक पारगम्य जिली कहते हैं विसरण कुछ पदार्थ जैसे कारबन डायोकसाइट अथवा आकसीजन कोशिका जिली के आरपार विसरण प्रक्रिया द्वारा आ जा सकते हैं यह एक स्वाता प्रक्रिया है, जिसमें पदार्थों की गती उच्च सांद्रता से निम्न सांद्रता की ओर होती है। इस प्रकार विसरण कोशिकाओं के मध्धे तथा कोशिका तथा उसके बाहिव वतावरण के मध्धे गैसों के विनिमे में एक महत पुन भूमी का निभाती है। परासरण वरणात्मक पारगम्य जिल्ली द्वारा जल के अडवों की गती होने की प्रक्रिया को परासरण कहते हैं। इस प्रक्रिया में विल्यन तीन प्रकार का हो सकता है। अल्प परासरण दाबी विल्यन अती परासरण दाबी विल्यन या संपरासारी विल्यन। अल्प परासरण दाबी विल्यन। अती परासरण दाबी विल्यन यदि कोशिका के बाहर वाला विल्यन अंदर के घोल से अधिक सांद्र है तो जल परासरण द्वारा कोशिका से बाहर आ जाता है तथा कोशिका सिकुड जाती है। ऐसे विल्यन को अती परासरण दाबी विल्यन कहते हैं। संपरासारी विल्यन। यदि माध्यम की सांद्रता ठीक कोशिका की सांद्रता के समान हो तो कोशिका जिल्ली से जल में कोई शुद गती नहीं होती तथा कोशिका का आकार भी वही रहता है। ऐसे विलियन को सम परहसारी विलियन कहते हैं। प्लेजमा झिल्ली तथा उसके कार्य प्लेजमा झिल्ली के कार्य परहसरंड द्वारा एक कोशिक स्वच जलिय जीव तथा अनेक पौधों की कोशिकाएं जल ग्रहantry करते हैं। पौधों की जणों द्वारा जल का अफशोशन भी परासरन का एक उधारन है। इस प्रकार विसरन कोशिका की जीवन में जल तथा गैसों के आदान प्रदान की प्रक्रिया में महतपून भूमी का निभाता है। कोशिका अपने परियावरन से पोशन भी ग्रहन करता है। विभिन अणू एक प्रकार के परिवाहन द्वारा कोशिका के अंदर तथा बाहर आते जाते हैं, जिसमें की ATP के रूप में उर्जा की आविशकता होती है। प्रैस्मा जिली लचीली होती है तथा कारबनी काड़ों जैसे लिपिड तथा प्रोटीन की बनी होती है। कोशिका जिली का लचीलापन एक कोशिक चीवों में कोशिका के बाहे परियावरण से अपना भोजन तथा अन्य पदार्थ ग्रेहन करने में सहयता करता है। ऐसी प्रक्रिया को एंडोसाइटोसिस कहते हैं। अमीबा अपना भोजन इसी प्रक्रिय द्वारा प्राप्ट करता है. कोशिका भित्ती तथा उसके कारे कोशिका भित्ती पादब कोशिकाओं में एक और उभरी हुई बाहे परत कोशिका भित्ती पाई जाती है, जो की प्लैस्मा जिल्ली के बाहर स्थित होती है पादब कोशिका भित्ती मुख्य रूप से सेलिलोज की बनी होती है सेलिलोज एक बहुत जटिल पदार्थ है और यह पौधों को संदचनात्मक द्रिधता प्रदान करता है जब किसी पादब कोशिका में परासरन त्वारा पानी की हानी होती है तो कोशिका जिल्ली सहित आंतरिक पदार्थ संकुचित हो जाते हैं इस घटना को जीव द्रवे संकुचन कहते हैं कोशिका भित्ती के कार्य कोशिका भित्ती कोशिका को उभार तथा मजबूती प्रदान करती है तथा पौधे, कवक तथा बैक्टीरिया की कोशिकाओं को अपेक्षा क्रित कम तनू विलियन यानि आलप परासरन दाबी विलियन में उसके विरुथ दबाव बनाकर बिना फटे बनाए रखती है केंद्रक तथा उसके कारे केंद्रक केंद्रक के चारों तरफ दोरी परत का एक स्तर होता है जिसे केंद्रक जिल्ली कहते हैं केंद्रक जिली में छोटे छिद्र होते हैं, जिसमें से हूखर केंद्रक का पदार्थ केंद्रक के बाहर अर्थात कोशिका द्रव में जह पाता है केंदरक में गुण सूत्र यानी क्रोमोसोम पाए जाते हैं, जो की कोशिका विभाजन के समय छड़नुमा दिखाई पड़ते हैं गुण सूत्र यानी क्रोमोसोम में आनुवान्शिक गुण होते हैं, जो DNA यानी डी आक्सी राइबो न्युकलिक अमल के रूप में माता पिता से उनके संतिती में जाते हैं। गुण सूत्र यानी क्रोमोसोम डी आने तथा प्रोटीन के बने होते हैं। DNA के क्रियात्म खंड को जीन कहते हैं। कोशिका जब विभाजित होने वाली होती है, तब ये गुण सूत्र क्रोमेटिन पदार्थ के रूप में वैवस्तित हो जाते हैं। कुछ जीवों जैसे बैक्टिरिया में कोशिका का केंद्री एक्षित्र बहुत कम स्पर्ष्ट होता है, क्योंकि इसमें केंद्रक जिल्ली नहीं होती है। ऐसे जीवों को प्रोकेरियोट कहते हैं। जिन जीवों की कोशिकाओं में केंद्रक जिल्ली होती है, उन्हें यू केरियोट कहते हैं। केंद्रक के काट्रे केंद्रक कोशी की ये जनन में महतपून भूमी का निभाता है जिसके अंतरगत एक अकेली कोशी का विभाजित होकर दो नई कोशीकाओं का निर्मान करती है यह कोश की ये क्रिया कलापों को भी नियंतरित करता है कोशी का द्रव्वे तथा उसके कार्रे कोशी का द्रव्वे कोशी का द्रव्वे प्लैजमा जिली के अंदर पाया जाने वाला तरल द्रव्वे है इसके अंदर अनेक विशेशी क्रित कोशी का अंगक पाये जाते है कोशिका के अंदर प्रतेक कोशिका अंगक अपना विशेश कारे संपन्न करता है कोशिका द्रव के कारे कोशिका द्रव में सभी कोशिका अंगक पड़े होते हैं सारांश आईए हमने जो कुछ सीखा है उसे संक्षेप में दोहराएं कोशिका की खोज सर्व प्रथम रॉबर्ट हुक ने 1665 में की थी एकल अध्वा अनेक कोशिकाओं की उपस्तिती के आधार पर जीव दो प्रकार के होते हैं एक कोशिक जीव तथा बहु कोशिक जीव प्रतेक कोशिका की भीतर कुछ निश्चित विशेश घटक होते हैं जिनहें कोशिका अंगक कहते हैं जो की एक विशिष्ट कारे करते हैं प्लैस्मा जिल्ली कोशिका की सबसे बाहरी परत है जो कोशिका के घटकों को बाहरी परियावरां से अलग करती है पलेजमा जिल्ली वरनात्मक पारगम में जिल्ली की भाथी भी वहवार करती है, क्यूंकि यह कुछ पदार्थों को अंदर तता बाहर आने जाने देती है, जबकि अन्य पदार्थों की गति को रोकती है. वनात्मक पारगम में जिल्ली दोरा उच्छ सांदरता से निम्न सांदरता की ओर जल की गती होने को विसरन कहते हैं पादप कोशिकाओं में एक और उभरी हुई बाहे परत कोशिका भित्ती पाई जाती है जोकी प्लैस्मा जिल्ली के बाहर स्थित होती है पादप कोशिका भित्ती मुख्य रूप से सलीलोस की बनी होती है, जो की कोशिका को मजबूती प्रदान करती है केंद्रक एक गूल या अंडाकार बिंदू सद्रश संदचना है जो की प्रतेक कोशिका के केंद्र के आसपास पाया जाता है यह कोशिकी ये जनन में महतपून भूमी का निभाता है, तथा कोशिकी ये क्रिया कलापों को भी नियंतरित करता है कोशिका द्रव्य प्लैस्मा जिली के अंदर पाया जाने वाला एक तरल द्रव्य है इसके अंदर अनेक विशेशी कृत कोशी का अंगक पाए जाते हैं